बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा नौ की सामाजिक विज्ञान का भूगोल विषय से संबंधित भाग, जिसकी पुस्तक का नाम है समकालीन भारत भाग एक। हमने सेकंड चैप्टर पढ़ना स्टार्ट कर लिया है, जिसका नाम है भारत का भौतिक स्वरूप। हमने पिछले वीडियो में भारत के विभिन्न प्रकार के भौतिक स्वरूप देखे, जैसे हिमालय पर्वत श्रृंखला, उत्तरी भारत का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीप समूह। बच्चों, पेन, नोटबुक और अपनी बुक तीनों साथ में लेकर बैठिए और मेरे साथ साथ पढ़ते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक, जिसका नाम है उत्तरी मैदान। बच्चों, पिछले वीडियो में हमने हिमालय पर्वत श्रृंखला के बारे में पढ़ा था। आज हम इस इसमें उत्तरी मैदान के बारे में पढ़ेंगे। अब आप मुझसे पूछेंगे कि मैदान क्या होता है और ये उत्तरी क्षेत्र क्या है। बच्चों, मैदान बहुत ही समतल और कम ढाल वाली भूमि का क्षेत्र होता है, यानी जिसमें ढाल अत्यंत कम होता है उस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? मैदान। और ये भारत के उत्तरी भाग में पाया जाता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? उत्तरी मैदान। हम इसे मानचित्र पर भी देख सकते हैं एक बार। ये देखिए बच्चों, पिछले वीडियो में हमने हिमालय पर्वत श्रृंखला के बारे में पढ़ा था, है ना? और इस हिमालय से निकलने वाली नदियों ने ही इसका निर्माण किया है। जी हाँ बच्चों, हाँ, यहाँ पर हम अगले कुछ वीडियोस में अपवाह तंत्र के बारे में भी पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर हम नदियों के बारे में एक छोटी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। ये देखिए, यदि हम उत्तरी मैदान को तीन भागों में विभाजित करें, ये पश्चिमी भाग, ये मध्य भाग, है ना, ये पश्चिमी भाग कहलाएगा, ये मध्य भाग कहलाएगा और ये पूर्वी भाग कहलाएगा। तो जो पश्चिमी भाग है उसका निर्माण किया है सिंधु और उसकी सहायक नदियों ने, इसके बारे में भी हम और पढ़ेंगे। और मध्य भाग का निर्माण किया है गंगा और उसकी सहायक नदियों ने, और जो पूर्वी भाग है उसका निर्माण किया है ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों ने। जी हाँ बच्चों, आप इसे मेरे साथ साथ नोट भी करते रहिए। सबसे पहले देखते हैं मैदान की परिभाषा क्या होती है। अभी अभी मैंने आपको बताई थी, समतल अथवा बहुत कम ढाल वाली भूमि का जो विस्तृत क्षेत्र होता है उसे हम मैदान कहते हैं। उसी प्रकार उत्तर का जो मैदान है, मैंने आपको बताया था ना, ये उत्तर का जो मैदान है वो तीन प्रमुख नदी प्रणालियों से निर्मित है, सिंधु नदी प्रणाली, गंगा नदी प्रणाली और ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली। बच्चों, इस मैदान का निर्माण जलोढ़ मृदा से हुआ है। जलोढ़ मृदा क्या होती है? जलोढ़ मृदा नदियों द्वारा बहाकर लाई गई बहुत ही महीन गाद होती है, उस मिट्टी को हम क्या कहते हैं? जलोढ़ मृदा। और बच्चों, ये मिट्टी बहुत ही उपजाऊ होती है। चलिए नोट कर लेते हैं। ये देखिए, नदियों द्वारा बहाकर लाई गई महीन गाद या फिर शिलाकण वाली कांप अथवा जलोढ़ मिट्टी के निक्षेपण से बना समतल भूभाग। बच्चों, मैंने अभी अभी आपको बताया था कि हिमालय पर्वत के दक्षिण में हिमालय पर्वत के दक्षिण में है ना उत्तर का मैदान, और प्रायद्वीपीय पठार, ये आपका प्रायद्वीपीय पठार है। हिमालय पर्वत के दक्षिण में और प्रायद्वीपीय पठार के उत्तर में किसका निर्माण हुआ है? उत्तरी मैदान का निर्माण हुआ है। आप इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए। ये देखिए, हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन में, बेसिन का मतलब होता है द्रोणी, द्रोणी का मतलब विशाल क्षेत्र, दो क्षेत्रों के बीच में जो विशाल क्षेत्र है उसको किसने भर दिया है? जलोढ़ों के निक्षेप से, निक्षेप से, यानी कि जो हिमालय से जो नदियां आई थी उन्होंने क्या किया, करोड़ों वर्षों से वो अपने साथ में जो गाद लाती रही है उससे इस मैदान का निर्माण हुआ है। और ये मैदान कैसा बन गया है? बहुत ही उपजाऊ मैदान बन गया है, क्योंकि प्रतिवर्ष यहाँ पर नई नई मिट्टी आती रहती है। इसी प्रकार हम ये देखते हैं कि जो उत्तर भारत का मैदान है उसकी, उसका जो क्षेत्रफल है वो सात लाख वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। आप इसे देख सकते हैं एक बार फिर से, ये जो क्षेत्र है वो कितने वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है? सात लाख वर्ग किलोमीटर में ये क्षेत्र विस्तृत है। और इसकी जो लंबाई है वो दो हज़ार चार सौ किलोमीटर है। आप इसे नोट करते रहिए मेरे साथ। और इसकी चौड़ाई 240 से 320 किलोमीटर के बीच में पाई जाती है। एक बार फिर से देख लीजिए आप मेरे साथ इसे। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर है। इस मैदान का जो विस्तार है लगभग 2400 किलोमीटर लंबाई में, यहाँ पर आप इसे लंबाई कर लीजिए, और जो चौड़ाई है वो 240 से 320 किलोमीटर इसका चौड़ाई मापी गई है। इसी प्रकार ये सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है। अब ये सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो मिट्टी का आवरण है वो बहुत ही उपजाऊ है, बहुत ही समृद्ध मिट्टी है और हमेशा पानी की उपलब्धता और अनुकूल जलवायु के कारण ये क्षेत्र भारत का बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र बन गया है। आप इसे नोट कर लीजिए। समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी की उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि की दृष्टि से ये भारत का बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र बन गया है। जी हाँ बच्चों, हमने उत्तर भारत के मैदान में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त की। उत्तरी भारत के मैदान का निर्माण किसने किया? नदियों ने। तो जो नदियां हैं जब वो अपने निचले ढालों पर आती है तो वो बहुत ही समतल भाग पर बहने लग जाती है, इसलिए वहाँ पर बहुत सारी गाद यानी मिट्टी का निक्षेपण हो जाता है। नदियों के बीच में ही मिट्टी का निक्षेपण हो जाता है और उससे किसका निर्माण होता है? नदी द्वीपों का निर्माण होता है। जी हाँ बच्चों, जो नदी के द्वीप होते हैं, ये देखिए, ये ब्रह्मपुत्र नदी है और ब्रह्मपुत्र नदी में एक ऐसा द्वीप है माजुली द्वीप जो नदी के बीच में ही विकसित हो गया है और ऐसे द्वीपों को हम क्या कहते हैं? नदी द्वीप कहते हैं। आप इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए। ये देखिए, नदी के निचले भागों में ढाल कम हो जाने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नदीय द्वीपों का निर्माण हो जाता है। ये नदियां अपने निचले भाग में गाद एकत्र हो जाने के कारण बहुत सी धाराओं में बह जाती है और इन धाराओं को हम क्या बोलते हैं? वितरिकाएं। वितरिकाओं का मतलब क्या है? यानी जो पानी की सप्लाई करने वाली जो नदियां हैं, छोटे-छोटे भागों में अब वो विभाजित हो गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि असम में जो ब्रह्मपुत्र नदी का जो क्षेत्र है, यहाँ पर एक माजुली द्वीप है। माजुली द्वीप एक नदी द्वीप का उदाहरण है और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस माजुली द्वीप पर जनसंख्या का निवास भी पाया जाता है। आप इसे यहाँ पर भी देख सकते हैं। ये देखिए बच्चों, माजुली द्वीप का जो सैटेलाइट से लिया हुआ चित्र है ये, और ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है जहां लोगों का निवास है। और तो और सितंबर 2016 में इस नदी द्वीप को जिले का भी दर्जा मिल चुका है। जी हाँ बच्चों, यह असम राज्य का एक जिला भी बन गया है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ प्रमुख आबों के बारे में। अभी आब क्या होते हैं? जैसे कि दो आब और पंजाब, आपने नाम तो बहुत बार सुना होगा। दो का मतलब तो दो होता है और आब का मतलब होता है पानी। जो दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है उसे हम क्या कहते हैं? दोआब। जी हाँ बच्चों, पंजाब का जो मैदान है उसमें बहुत सारे दोआब है, जैसे झेलम और चिनाब के बीच में, चेनाब और रावी के बीच में। इसी प्रकार पंजाब, पंजाब का मतलब क्या है? जो पांच नदियों के बीच का क्षेत्र है उसे हम क्या कहते हैं? पंजाब कहते हैं। तभी तो ये देखिए, पंच से बना पांच और आप से बना पानी, यानी पांच नदियों के बीच का जो क्षेत्र है उसे हमने क्या कहा? पंजाब। तो दोआब का अर्थ जान लिया आपने और पंजाब का भी अर्थ जान लिया है। अब पंजाब में वो पांच कौन सी नदियां हैं देख लेते हैं एक बार हमारे इस डायग्राम से, है ना अच्छा सा डायग्राम। ये देखिए, ये झेलम नदी, चेनाब, रावी, व्यास और सतलुज, ये पांच नदियां सिंधु की सहायक नदियां हैं और इसने उत्तरी भारत का जो पश्चिमी भाग है उसका निर्माण किया है। हम उत्तर के मैदान को दो प्रकारों से विभाजित कर सकते हैं। जी हाँ बच्चों, हमने पिछली बार हिमालय पर्वत को भी दो भागों, दो प्रकार से विभाजित किया था, उत्तर से दक्षिण के साथ और नदी की सीमाओं के साथ में। इसी प्रकार हम उत्तर के मैदानों को भी दो प्रकार से विभाजित करेंगे, एक बार फिर से नदियों की सीमाओं के आधार पर और दूसरा आकृतिक भिन्नता के आधार पर। नदियों की सीमाओं के आधार पर किस प्रकार करेंगे अभी जानते हैं। पहला नाम आता है पंजाब के मैदान का।
सिंधु और उसकी सहायक नदियों के द्वारा जो मैदान बनेगा उसका नाम है पंजाब का मैदान। और इसका ज़्यादातर भाग कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान में। यहाँ पर बहुत सारे दोआब भी स्थित हैं। उसी प्रकार जो गंगा का मैदान है वो कहाँ स्थित होगा? घग्गर से लेकर तिस्ता नदी के जो बीच का क्षेत्र है उसे हम गंगा का मैदान कहेंगे। और जो तीसरा क्षेत्र है वो है ब्रह्मपुत्र का मैदान। ये, ये ब्रह्मपुत्र नदी और उसकी जो सहायक नदियां हैं उसके द्वारा निर्मित किया गया है। और ये कहाँ स्थित है? भारत के पूर्वी क्षेत्र में। एक बार फिर से देखते हैं यहाँ पर, ये देखिए, ये पंजाब का मैदान, सिंधु और उसकी सहायक नदियों ने इसका निर्माण किया है। और ये गंगा का मैदान, ये घग्गर नदी है यहाँ पर, ये घग्गर नदी और यहाँ पर तिस्ता नदी, इन दोनों के बीच का जो क्षेत्र है वो क्या कहलाएगा? गंगा का मैदान। इसको बहुत सारी नदियों ने निर्मित किया है, जैसे गंगा, यमुना, चंबल। यमुना की सहायक नदी है ना चंबल, और चंबल की सहायक नदी है बनास, है ना। घाघरा, गंडक, कोसी, ऐसी बहुत सारी नदियां हैं। बेतवा, केन, सोन, जिसने इस मैदान का निर्माण किया है। और ये भाग क्या कहलाता है? मध्य भाग। उत्तरी भारत का ये मध्य भाग है, उत्तरी भारत के मैदान का ये मध्य भाग है, ये पश्चिमी भाग है और ये पूर्वी भाग है, जिसका निर्माण किसने किया है? ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों ने किया है। ज्यादातर भाग कहाँ है? असम में इसका भाग है। एक बार फिर से देख लेते हैं पंजाब के मैदान को। पंजाब का मैदान ये उत्तरी मैदान का पश्चिमी भाग है। आपको मैं इसलिए बार बार बता रही हूँ क्योंकि दिशाओं का ज्ञान होना आपके लिए बहुत ही अच्छी बात होगी। ये देखिए बच्चों, ये देखिए पंजाब का मैदान कहाँ पर है? पश्चिम में है। ये मध्य में है गंगा का मैदान, और ब्रह्मपुत्र का मैदान पूर्व में है। आप इसे नोट कर लीजिए बच्चों। उत्तरी मैदान का जो पश्चिमी भाग है वो क्या कहलाता है? पंजाब का मैदान कहलाता है। और यह सिंधु और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया है। मैंने अभी अभी आपको बताया इसका बहुत बड़ा भाग पाकिस्तान में स्थित है और पंजाब के मैदान में दोआबों की बहुत अधिक संख्या है। दोआब का मतलब, मतलब होता है दो नदियों के बीच का भाग। अब बात करते हैं गंगा के मैदान की। अब गंगा का मैदान घग्गर से लेकर तिस्ता नदी के बीच का क्षेत्र है और ये कौन-कौन से राज्यों में है? आप अपने राजनीतिक मानचित्र में इसे जरूर ढूंढिए। मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। ये देखिए, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड का उत्तरी भाग और पश्चिम बंगाल, ये सब गंगा के मैदान के क्षेत्र में आएंगे और ये बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र भी है। आप इसे नोट कर लीजिए। ये देखिए, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल, ये गंगा के मैदान के क्षेत्र हैं। अब बात करते हैं ब्रह्मपुत्र के मैदान की। ये देखिए बच्चों, ये ब्रह्मपुत्र का मैदान, ब्रह्मपुत्र का मैदान इसके पश्चिम में विशेषकर असम में स्थित है, असम राज्य में। अभी अभी हमने ब्रह्मपुत्र नदी की एक विशेषता के बारे में पढ़ा, क्या था वो? माजुली द्वीप। तो आपको याद रखना है और आगे लिखते भी रहना है। बच्चों, अब हम बात करेंगे कि उत्तरी मैदान को आकृतिक भिन्नताओं के आधार पर किस प्रकार से विभाजित किया गया है। जी हाँ बच्चों, अभी तो हमने नदियों की सीमाओं के आधार पर इसका विभाजन देखा। अब हम बात करेंगे कि जो आकृतियां हैं अलग-अलग प्रकार की, अब ये आकृतियां कौन-कौन सी है, जैसे भाबर, तराई, बांगर और खादर। अब ये क्या होते हैं, चलिए समझते हैं। ये देखिए बच्चों, ये हिमालय पर्वत, यहाँ पर हमने एक डायग्राम बनाया है। ये देखिए, ये हिमालय पर्वतमाला और यहाँ से आने वाली नदियां अपने साथ में क्या लेकर आती है, बहुत सारे कंकड़ और पत्थर। जब वो अपने ढाल से नीचे उतर रही होती है तो नदियां अपने साथ में क्या लेकर आएगी, बड़े-बड़े पत्थर, जिसे हम गुटिकाएं भी कहते हैं। इन गुटिकाओं के अंदर जब हिमालय से आने वाली नदियां विलुप्त हो जाती है, एक बार फिर से सुनेंगे इस बात को, हिमालय से आने वाली नदियां जब भाबर इस क्षेत्र में इन बड़े-बड़े पत्थरों के बीच में विलुप्त हो जाती है, दिखाई नहीं देती है, तो इसे हम क्या कहते हैं, भाबर क्षेत्र, है ना। यहाँ पर ये नदियां विलुप्त नहीं होती है, बल्कि उन बड़े-बड़े पत्थरों से होकर गुजरने के कारण हमें दिखाई नहीं देती है। और तराई का अर्थ क्या है? तराई यानी कि वो क्षेत्र जहाँ पर ये नदियां पुनः दिखाई देने लगती है, उसे हम तराई कहते हैं। और यहाँ पर जो क्षेत्र होता है वो बहुत ही ज़्यादा समतल होता है और इस समतल क्षेत्र में नदी का जल होता है वो इधर उधर बिखर जाता है और कैसा क्षेत्र बन जाता है, नम और दलदली। अब आपको पता है कि जब नदी को कोई ढाल नहीं मिलता है तो वो बहुत सारे भागों में विभाजित हो जाएगा और बहुत सारे भागों में विभाजित होने के कारण वो क्षेत्र एक नम और दलदली क्षेत्र बन जाता है। तो हम इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं कि जब हिमालय की नदियाँ अपने गिरिपाद में, यानी कि जब पहली बार वो मैदान का स्पर्श कर रही होती है तो अपने ही ला-, द्वारा लाई गई इन पत्थरों के अंदर वो छुप जाती है, इसे हम भाबर कहते हैं। और जब वो पुनः दिखाई देने लगती है उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, तराई कहते हैं। एक बार फिर से देखिए आप इसे, ये देखिए बच्चों, ये हिमालय का क्षेत्र है और हिमालय से के से आने वाली जो नदियां हैं वो भाबर क्षेत्र में दिखाई देना बंद हो गई है और तराई में वो फिर से दिखाई देना शुरू हो जाती है। अब बात करते हैं खादर और बांगर की। जी हाँ बच्चों, खादर और बांगर क्या होता है?
उत्तरी भारत के मैदान में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर प्रतिवर्ष बाढ़ आती है और कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां पर प्रतिवर्ष बाढ़ नहीं आती है, है ना। और इसी को हम कहते हैं जलोढ़ मैदान। तो जिन क्षेत्रों में प्रतिवर्ष बाढ़ आती है उसे तो हम कहते हैं खादर, और जिन क्षेत्रों में कभी-कभी बाढ़ आती है या जहां पर पुराना जलोढ़ होता है उसे हम कहते हैं बांगर। आइए पढ़ते हैं इनके बारे में विस्तार से। ये देखिए, ये हिमालय पर्वत श्रेणी है और ये शिवालिक श्रेणी है। हमने हिमालय की कितनी श्रेणियों के बारे में पढ़ा था? महान हिमालय, मध्य हिमालय जिसे हमने हिमाचल हिमालय भी कहा था, और तीसरा था शिवालिक हिमालय। शिवालिक से जब नदियां मैदानों में पहुंचती है तो किसका निक्षेपण करती है? गुटिकाओं का निक्षेपण करती है। ये देखिए इस प्रकार से। और इन बड़े-बड़े पत्थरों में, गुटिकाओं में वो नदियां खो जाती है, यानी दिखाई देना बंद कर जाती है। उसी प्रकार, अच्छा ये कितने बड़ा क्षेत्र है? ये 8 से 16 किलोमीटर चौड़ा क्षेत्र होता है और जब वो वापस दिखाई देने लगती है तो उसे हम तराई कहते हैं। आप इसे नोट कर लीजिए और पढ़ते हैं भाबर के बारे में। नदियां पर्वतों से नीचे उतरते समय शिवालिक की ढाल पर 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में गुटिका का निक्षेपण करती है। इसे भाबर के नाम से जाना जाता है। और क्या होता है यहाँ पर? सभी सरिताएं भाबर पट्टी में विलुप्त हो जाती है, लेकिन वास्तविक रूप में क्या हो रहा है कि वो बड़े-बड़े गुटिकाओं, बड़े-बड़े पत्थरों के बीच में वो खो जाती है। ये देखिए बच्चों, एक बार फिर से समझते हैं। ये भाबर क्षेत्र जहाँ पर बड़े-बड़े पत्थर होते हैं और इसे हम भाबर क्षेत्र कहते हैं, और जब नदियाँ वापस दिखाई देने लगती है तो इसे हम क्या कहते हैं? तराई कहते हैं। इसे भी नोट कर लीजिए। ये स-, जो सरिताएं भाबर पट्टी में विलुप्त हो जाती है वो इसके दक्षिण क्षेत्र में पुनः निकल जाती है और नम तथा दलदली क्षेत्र का निर्माण करती है, जिसे क्या कहते हैं? तराई क्षेत्र कहते हैं। अब बात करेंगे भांगर या फिर बांगर की। जी हाँ बच्चों, कई किताबों में इसे बांगर भी लिखा हुआ है और कहीं-कहीं पर यह भांगर भी लिखा हुआ मिलता है। ये वो क्षेत्र होते हैं जो पुराने जलोढ़ों से निर्मित होते हैं, यानी कि वो स्थान जहाँ पर कभी-कभी बाढ़ आती है, यानी कि प्रतिवर्ष बाढ़ नहीं आती है। ये पुराने जलोढ़ मैदान हैं। जबकि खादर के मैदान क्या होते हैं? वो क्षेत्र होते हैं जहाँ पर प्रतिवर्ष बाढ़ आती है। यदि मैं आपको कहूँ कि बांगर और खादर को दो शब्दों में लिखिए तो आप क्या लिखेंगे? नवीन जलोढ़ खादर कहलाता है और प्राचीन जलोढ़ बांगर कहलाता है। और बांगर की जो आकृति होती है वो वेदिकाओं के जैसी होती है। ये देखिए, वेदिकाओं के जैसी आकृति होती है और यहाँ पर चूने के निक्षेप पाए जाते हैं, जिसे स्थानीय भाषा में कंकड़ भी कहते हैं। नोट कर लेंगे इसे।
भांगर या फिर बांगर, पुराने जलोढ़ों से निर्मित उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग बांगर कहलाता है। यह वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करती है। इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं, जिसे स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं? कंकड़। अब पढ़ते हैं खादर के बारे में। खादर वो क्षेत्र है जहाँ पर प्रतिवर्ष बाढ़ आती है और नदियाँ नवीन परत की मिट्टी को लेकर आती है। ये बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र होते हैं। आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं कि किस प्रकार नदी के किनारों पे वो क्षेत्र जो प्रतिवर्ष बाढ़ की सहन करते हैं, वहाँ पर बहुत सारा नुकसान भी होता है, लेकिन एक फ़ायदा ये होता है कि वहाँ पर नवीन मिट्टी की जो परत है वो बिछ जाती है। ये देखिए, इसे लिख लीजिए। खादर को बाढ़ वाले मैदानों के नए तथा युवा निक्षेपों को खादर कहा जाता है और इनका लगभग प्रत्येक वर्ष पुनर्निर्माण हो जाता है, यानी कि हर साल ही बाढ़ आती है ऐसे क्षेत्रों में। और गहन खेती के लिए ये बहुत ही आदर्श होते हैं क्योंकि ये बहुत उपजाऊ होते हैं। उपजाऊ क्यों होते हैं? क्योंकि प्रत्येक वर्ष नवीन मिट्टी की परत आ जाती है, इसीलिए ये बहुत ही उपजाऊ होते हैं। बच्चों, आज हमने भारत के भौतिक स्वरूपों के बारे में पढ़ा। हमने पिछले वीडियो में हिमालय पर्वत श्रृंखला के बारे में बारे में पढ़ा था। आज हमने उत्तरी भारत के मैदान के बारे में पढ़ा। आने वाले वीडियोस में हम प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदानों, द्वीप समूह, मरुस्थल के बारे में पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा और यदि कोई डाउट है तो वीडियो को रिवाइंड कर लीजिए और जहाँ कहीं आपको ज़रूरत लगती है उसे पॉज करके देखिए, लेकिन अपने नोट्स बहुत अच्छे से बनाइए। परीक्षा की दृष्टि से ये चैप्टर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you.